नमस्कार, मेरा नाम है आकांक्षा राय, talking Pollitty में आपका स्वागत है। फ्रेंड्स, हम लोग machiavelli की video series कवर कर रहे हैं। ये पार्ट वन वीडियो है जिसमें मैं आपको machiavelli का प्रॉपर इंट्रोडक्शन दूंगी। देखो, machiavelli को जानने से पहले ये समझना बहुत ज़रूरी है कि जो niccolo machiavelli हैं, इनकी विचारधारा जो है वो बहुत अलग है। मतलब उस वक्त जब प्लेटो एरिस्टोटल जो है वो एक क्लासिकल पॉलिटिकल थिंकर्स जो थे, प्लेटो एरिस्टोटल, उनसे काफ़ी अलग विचारधारा है machiavelli की। जहां प्लेटो एक आइडियलिस्ट थिंकर थे, वहीं machiavelli एक रियलिस्ट थिंकर थे। जहां प्लेटो बात करते थे कि स्टेट क्या है, राज्य क्या है, वहीं machiavelli बात करते थे कि how to run the state, state को चलाएं कैसे, स्टेट को रन कैसे करें, पावर को मेंटेन कैसे करें। तो machiavelli जो है वो काफ़ी रियलिस्ट थिंकर थे, प्रैक्टिकल थे काफ़ी। तो इनकी सोच इतनी अलग कैसे थी? तो इसके, इसका कारण वो दौर है जिस दौर में वो पैदा हुए थे। वो काफ़ी अलग दौर में पैदा हुए थे जिसका इम्पैक्ट उनके ऊपर पड़ा था। और वो जहाँ रहते थे वहाँ भी माहौल कुछ ऐसा था कि niccolo machiavelli जो है उनकी सोच जो है काफ़ी अलग हो गई। तो आइए समझते हैं। machiavelli का जन्म तीन मई 1469 को इटली के फ्लोरेंस में हुआ था। इटली उस वक्त पांच हिस्सों में बटी हुई थी, पांच टुकड़ों में बटी हुई थी इटली, इटली, जिसका एक टुकड़ा था फ्लोरेंस जहां पैदा हुए थे machiavelli. तो machiavelli जब पैदा हुए थे उस वक्त मेडिएवल एज जो है वो ख़त्म हो रहा था और मॉडर्न एज शुरू हो रहा था। मेडिएवल एज जहां माना जाता था जब कि धर्म ही सब कुछ है, चर्च ही सब कुछ है, वो एज ख़त्म हो रहा था। अब मॉडर्न एज शुरू हो रहा था जहाँ पे एक एक लोगों का जो साइंटिफिक थिंकिंग है वो स्टार्ट हो रही थी, बदलाव हो रहा था। उस दौर में पैदा हुए थे machiavelli. ये जो एज है वो रेनेसा का एज था, it was the age of renaissance, ये एक पुनर्जागरण का दौर था। अब ये रेनेसा क्या है? तो रेनेसा जो है ये एक फ्रेंच वर्ड है जिसका मतलब होता है रीबर्थ। तो उस वक्त चौदहवीं सोलहवीं शताब्दी में यानी फोर्टीन्थ एंड फोर्टीन्थ सेंचुरी में एक मूवमेंट सा शुरू हुआ था यूरोप में, जहाँ पे जो है कस्टम में, ट्रेडिशन में, आर्ट, लिटरेचर, साइंस, हर चीज़ में चेंज आ रहा था, बदलाव आ रहा था उस दौर में। जो आ, ये एक तरह का रिफॉर्म था जहाँ पे मॉड लोग जो हैं वो पुराने दौर से निकलकर मॉडर्न एज की तरफ अग्रसर हो रहे थे। तो रेनेसा क्यों आया? लोगों की सोच में जब बदलाव आने लगा, जब लोग जो हैं अपने आसपास के माहौल को, अपने आसपास के देशों को समझने की कोशिश करने लगे, एक नया एज और एक नया थिंकिंग शुरू हुआ, a new age of science जो है वो स्टार्ट हुआ। तो ये जो बदलाव था ये लोगों की सोच में बदलाव आने की वजह से ये जो एक मूवमेंट सा शुरू हुआ, बदलाव शुरू हुआ, जहाँ लोग पुरानी विचारधारा से निकलकर नए दौर में जो है अग्रसर हो रहे थे। तो इसी, ये जो रेनेसा का दौर था, इसी दौर में पैदा हुए थे machiavelli. तो machiavelli को चाइल्ड ऑफ रेनेसा भी कहा जाता है। तो देखो, सबसे पहले समझो यूरोप, ये डायग्राम समझो, ये सबसे बाहर वाला सर्कल है यूरोप। यूरोप एक कॉन्टिनेंट है, इस कॉन्टिनेंट के अंदर एक देश है इटली, और इटली जो है वो पांच टुकड़ों में बटा हुआ है। तो सबसे पहले हमने देखा कि यूरोप में जो है वो रेनेसा का दौर चल रहा था, पुनर्जागरण चल रहा था, पुरानी विचारधारा से निकलकर लोग मॉडर्न एज की तरफ अग्रसर हो रहे थे। जहां मेडिएवल एज में लोग सोचते थे कि चर्च ही सब कुछ है, धर्म ही सब कुछ है, वो सोच अब ख़त्म हो रही थी और अब लोग मॉडर्न एज में जो है घुस रहे थे। तो अब यूरोप में ये सब चल रहा था। तो यूरोप का ही एक देश है इटली, तो ऑब्वियस सी बात है इटली के ऊपर भी इसका बहुत पावरफुल इम्पैक्ट था। और इटली के ही एक हिस्से फ्लोरेंस में रहते थे machiavelli, तो उनके ऊपर भी इसका बहुत पावरफुल पावरफुल इम्पैक्ट पड़ा होगा। तो देखो, अब हमने समझ लिया कि यूरोप में क्या चल रहा था, तो यूरोप में रेनेसा चल रहा था। फिर इटली में क्या चल रहा था, तो इटली जो है पांच देशों, पांच टुकड़ों में बट गई थी और जिनका नाम था फ्लोरेंस, वेनाइस, नेपलिस, मिलान और territory of Roman Catholic church. इन पांच हिस्सों में इटली बटी हुई थी और ये पांचों आपस में जो है झगड़ा करते रहते थे, लड़ाई होती रहती थी इनकी आपस में। तो जो machiavelli है वो चाहते थे कि ये पांचों जो है वो देश जो सॉरी जो इटली जो देश है इसके जो पांच टुकड़े हैं इसका यूनिफिकेशन हो जाए और इटली जो है वो एक स्ट्रॉन्ग नेशन बन जाए ब्रिटेन और जर्मनी की तरह। ये सपना था machiavelli का, ये उनका एम था। तो हमने देखा कि यूरोप में रेनेसा चल रहा था और इटली में लड़ाई चल रही थी जो पांच टुकड़ों में बटा हुआ था। फ्लोरेंस में रहते थे machiavelli, तो machiavelli के ऊपर रेनेसा का भी बहुत पावरफुल इम्पैक्ट था, मतलब कि मॉडर्नाइजेशन हो रहा था उसका भी बहुत पावरफुल इम्पैक्ट था। और साथ ही साथ जो इटली में लड़ाई हो रही थी, उन उस इटली के पांचों टुकड़ों में जो लड़ाइयाँ होती रहती थी, जो वहाँ का ख़राब माहौल था, उसका भी इम्पैक्ट बहुत ज़्यादा था machiavelli के ऊपर। तो इस वजह से machiavelli की जो थिंकिंग है वो काफ़ी डिफरेंट है हमारे क्लासिकल पॉलिटिकल फिलोसोफर्स प्लेटो और एरिस्टोटल से, ठीक है। तो अब हमने ये तो देख लिया कि यूरोप में रेनेसा चल रहा था और यूरोप का ही जो देश है इटली, वहाँ पे लड़ाइयाँ चल रही थी, उस जहाँ आपस की लड़ाइयाँ भी थी और साथ ही साथ रेनेसा का भी बहुत पावरफुल इम्पैक्ट था। अब हम देखते हैं कि फ्लोरेंस में क्या हो रहा था, मतलब जो ऑब्वियस सी बात है फ्लोरेंस में भी रेनेसा और लड़ाइयों दोनों का इफेक्ट था, लेकिन साथ ही साथ फ्लोरेंस में गवर्नमेंट में क्या हो रहा था, क्या चेंजेस हो रहे थे, उसको भी समझना ज़रूरी है क्योंकि उसका बहुत इंपॉर्टेंट पार्ट थे machiavelli. तो देखो 1495 तक फ्लोरेंस को रूल किया मेडिची फैमिली, एक शाही घराना मेडिची फैमिली थी जिसको, जिसने रूल किया फ्लोरेंस को 1494 तक। लेकिन 1494 में मेडिची फैमिली को हटा करके ओवरथ्रो कर रिपब्लिकन गवर्नमेंट जो है वो सत्ता में काबिज हो गई। और रिपब्लिकन गवर्नमेंट जब सत्ता में काबिज हो गई, उसके चार साल के बाद रिपब्लिकन गवर्नमेंट ने machiavelli को एक बहुत इंपॉर्टेंट पोस्ट ऑफर की, सेकंड चांसलर की पोस्ट, जो कि एक सिविल सर्विस की पोस्ट थी। machiavelli ने इसे बड़ी खुशी खुशी एक्सेप्ट कर लिया। बाद में machiavelli के टैलेंट को देखते हुए ये जो रिपब्लिकन सरकार है उसने machiavelli को टेन ऑफ वॉर कमेटी में भी एक मेंबर बना दिया। अब ये कमेटी जो है वो फॉरेन अफेयर्स को डील करती थी, यानी कि फ्लोरेंस के फॉरेन अफेयर्स को डील करती थी टेन ऑफ वॉर कमेटी, जहाँ पे एक मेंबर बना दिया गया machiavelli को। अब जो है machiavelli जो है उस उन्होंने चौदह साल तक एक डिप्लोमेट की तरह, एक एज अ डिप्लोमेट काम किया इस सरकार में, राजदूत का काम किया इस सरकार में। वो अलग-अलग किंगडम्स में ट्रैवल करते थे, वहाँ की पॉलिसीज़ को, वहाँ के पॉलिटिक्स को बहुत करीब से समझते थे। लेकिन 1512 में कुछ ऐसा हुआ कि machiavelli का पूरा लाइफ ही चेंज हो गया। मेडिची फैमिली वापस से सत्ता में आ गई और स्पेनिश आर्मी की मदद से मेडिची फैमिली 1512 में वापस से सत्ता में आ गई और रिपब्लिकन गवर्नमेंट को ओवरथ्रो कर दिया। अब क्योंकि machiavelli जो है वो रिपब्लिकन गवर्नमेंट में काम करते थे, तो मेडिची फैमिली जब सत्ता में आई तो उसने machiavelli को अपनी पोस्ट, उनकी पोस्ट से हटा दिया और 1513 यानी कि मेडिची फैमिली सत्ता में आने के एक साल के बाद उसने अरेस्ट कर लिया machiavelli को, इस शक की बुनियाद पे कि उसने मेडिची की machiavelli ने मेडिची फैमिली के अगेंस्ट षड्यंत्र रचा है। इस शक की बुनियाद पर मेडिची फैमिली ने अरेस्ट करवा लिया machiavelli को, उनको काफ़ी टॉर्चर भी किया। लेकिन बाद में उनको इस शर्त पे छोड़ दिया गया कि वो अब पॉलिटिक्स में इन्वॉल्व नहीं होंगे। तो machiavelli जो है वो क्या करते, वो वापस अब अपने गांव चले गए। अब machiavelli के पास कोई काम नहीं था, उनका काम छीन लिया गया था और अब वो अपने गांव में ही रह सकते थे क्योंकि जो सरकार थी वो उनके फेवर में नहीं थी, मेडिची फैमिली उनके फेवर में नहीं थी। तो अब machiavelli अपने गांव में रह रहे थे। तो 1513 में सेकेंड हाफ ऑफ 1513 में उन्होंने किताबें लिखना शुरू की। उन्होंने दो किताबें लिखी, द प्रिंस और द डिस्कोर्सेस. उन्होंने ये दोनों किताबें साथ ही में लिखी हैं। तो हमें जो भी machiavelli की फ़िलॉसफी के बारे में पता चलता है, उनकी थिंकिंग, उनके थॉट के बारे में जो भी पता है वो इन दोनों किताबों से ही पता है। यानी कि उन्होंने अपनी पूरी फ़िलॉसफी इन दोनों किताबों द प्रिंस और द डिस्कोर्सेज में दी है, जिसको हम समझते हैं, पढ़ते हैं machiavelli को समझने के लिए। फिर 1527 में 58 इयर्स की उम्र में machiavelli का देहांत हो गया।
और उनके देहांत के चार साल के बाद यानी कि 1531 में उनकी ये जो दोनों किताबें हैं वो पब्लिश हुई थी। तो ये था, ये हमने देखा machiavelli का। सबसे पहले हमने देखा कि machiavelli जो है वो जब पैदा हुए थे तो क्या चल रहा था, रेनेसा चल रहा था उस वक्त, पुनर्जागरण का दौर चल रहा था, तो इसका भी इम्पैक्ट था machiavelli के ऊपर। दूसरी बात कि जो उनका देश था इटली, वो पांच टुकड़ों में बटा हुआ था, वो पांचों आपस में लड़ते रहते थे, माहौल बहुत ख़राब था, करप्ट था, तो इसका भी बहुत ज़्यादा इम्पैक्ट पड़ा machiavelli के ऊपर। तो इस वजह से machiavelli की विचारधारा काफ़ी अलग है बाकी फिलोसोफर्स से, क्लासिकल फिलोसोफर्स प्लेटो और एरिस्टोटल से, ठीक है। अब देखो जो फ्लोरेंस है जहाँ machiavelli रहते थे, यानी इटली का एक टुकड़ा जहाँ जो जिसका नाम है फ्लोरेंस, जहाँ machiavelli रहते थे, वहाँ पर भी काफ़ी उथल-पुथल चल रहा था। एक सरकार गिर रही थी, दूसरी फिर आई, फिर machiavelli को हटा दिया गया। तो ये सब का बहुत ज़्यादा इम्पैक्ट था machiavelli के ऊपर। ये सब देखने को मिलता है उनकी बुक द प्रिंस और द डिस्कोर्सेज में। तो हमने फ्लोरेंस में क्या हुआ, 1494 तक फ्लोरेंस को मेडिची फैमिली ने रूल किया। 1494 से रिपब्लिकन गवर्नमेंट सत्ता में आ गई, machiavelli को सेकंड चांसलर बना दिया गया। बाद में machiavelli को टेन ऑफ वॉर कमेटी में भी शामिल कर लिया गया। machiavelli ने 14 साल तक एज अ डिप्लोमेट राजदूत भी इस सरकार में रिपब्लिकन गवर्नमेंट के लिए काम किया। लेकिन फिर 1512 में मेडिची फैमिली वापस पावर में आ गई और 1513 में machiavelli को अरेस्ट कर लिया। फिर machiavelli जो है उनको अपने गाँव जाना पड़ा क्योंकि उनको पॉलिटिक्स में ना इन्वॉल्व होने को कहा गया, तो डर भी था उनको मेडिची फैमिली से, इसलिए वो अपने गांव चले गए। और 1513 में जब उनके पास कोई काम नहीं था तो उन्होंने दो किताबें लिखी, द प्रिंस और द डिस्कोर्सेज, जिसमें उन्होंने अपनी पूरी फिलॉसफी दी है। 1527 में उनका देहांत हो गया। तो ये पूरा इंट्रोडक्शन था machiavelli का। और अब नेक्स्ट पार्ट आएगा जिसमें हम machiavelli की पूरी फिलॉसफी को समझेंगे, जो उन्होंने अपनी बुक द, द प्रिंस और द डिस्कोर्सेज के थ्रू हमें समझाने की कोशिश की है। So thank you so much for watching till now. और अगर वीडियो पसंद आया तो लाइक शेयर सब्सक्राइब करिए। नेक्स्ट पार्ट जल्दी ही अपलोड हो जाएगा। तब तक के लिए गुड बाय, टेक केयर।